बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? तो आज मैं बनाने जा रही हूँ minar chicken ki recipe, जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये minar chicken मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है और उसके बाद इसको मैंने डाल दिया है कढ़ाई में। अब इसमें डालती हूँ मैं हल्दी, नमक और इसको मैं अच्छे से पका लेती हूँ। तो जो इसका जो पानी है ना, ये भी रिलीज़ होगा और फिर वो उस पानी को हम, ये देखिए यहाँ पे इसका पानी कितना सारा रिलीज़ हुआ है। अब जब तक कि ये पानी नहीं सूखता तब तक हमने इसको पकाना है। तो ये जब पक जाएगा तो अब हम गैस बंद कर देते हैं। तो चलिए अब इधर मैं ऑयल ले लेती हूँ कुकर में और इधर कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं मैंने और यहाँ पर लिया है प्याज। तो मैंने दो बड़े प्याज लिए हैं और करीबन एक केजी के करीब यहाँ पर है चिकन हमारा। तो उसी हिसाब से हमने जो मसाले लिए हैं ना वो लिए हैं। तो यहाँ पे मैं ऑयल डाल देती हूँ। तो ऑयल को अच्छा सा गर्म होने के बाद जो खड़े गरम मसाले हैं वो डाल दूँगी और उसके बाद प्याज फ्राई कर लूँगी। तो ये वाला जो चिकन होता है ना थोड़ा सा गलने में टाइम लेता है, इसलिए हम इसको कुकर में बना रहे हैं। तो जब भी आप शॉप पर जाएं तो जो minar chicken है वो चिकन मांगे, क्योंकि ये जो चिकन होता है ना बहुत टेस्टी बनता है और इसमें जो चिकन की जो स्मेल ख़राब वाली आती है वो वो भी नहीं आती है और बहुत ही टेस्टी बनता है। आप ज़रूर बनाइएगा। या फिर आप बोल सकते हैं कि गलने वाली मुर्गी, इसको थोड़ा सा टाइम लगता है, ये देर से गलती है, देसी मुर्गी की तरह ये टेस्ट देती है। तो आप लोग ये वाली जो चिकन के है ना ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे मैं प्याज भी डाल रही हूँ। अब प्याज को मैं हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक के फ्राई कर लूँगी। फिर उसके बाद जो हमारा चिकन है ना वो इसमें डाल के हम फ्राई कर लेंगे। तो आप मेरे चैनल पर अगर फ़र्स्ट टाइम आए हैं, मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी, मुझे ये कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और मेरी रेसिपी को अगर आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए करके जाइए। तो यहाँ पे देखिए हमारे जो प्याज है वो गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। तो अब इसके बाद मैं इसमें जो चिकन है ना वो डाल दूँगी। तो यहाँ पे देखिए जो ये चिकन है ना इसमें ऑयल भी बहुत सारा आ गया है। तो हमने सारा चिकन इसमें डाल दिया है और इसकी अब अच्छे से इसको हम अच्छे से ऑयल के साथ फ्राई कर लेंगे। और आप ज़रूर देखिएगा इस इस तरीके से बना के बहुत ही टेस्टी बनता है। और इसमें बिल्कुल भी जो चिकन वाली किसी किसी को स्मेल आती है चिकन में, तो वो वाली स्मेल बिल्कुल भी नहीं आएगी और बिल्कुल मटन की रेसिपी की तरह ये लगेगा।
तो मैं एक हाथ से मोबाइल को पकड़ी हूँ और एक हाथ से कुकर को ये कर रही हूँ, चम्मच चला रही हूँ ना तो मुझे बन नहीं रहा है। तो यहाँ पे मैंने मसाले ले लिए हैं, अदरक अदरक लहसुन का पेस्ट है और धनिया पाउडर है और लाल मिर्च पाउडर है। तो अपने हिसाब से हम जैसी ग्रेवी ग्रेवी चाहते हैं उस हिसाब से हम इसमें ले सकते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट और धनिया मिर्ची। तो यहाँ पे मैंने ये भी डाल दिया और अब अच्छे से मिक्स कर लूँगी और फिर उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर भूनती रहूँगी। तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम भुनेंगे ना तो इसकी भुनाई भी अच्छी होगी और जो हमारा मसाला है ना वो भी कच्चा नहीं रहेगा। तो देखिए यहाँ पे मैं अच्छे से इसको भून रही हूँ और जो मेरा ट्राईपॉड है वो टूट चुका है तो इसलिए मैं अपने हाथ से ही इसमें वीडियो बना रही हूँ, क्लिप ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नमक और ऐड किया है, मुझे थोड़ा, मैंने टेस्ट किया तो मुझे थोड़ा सा कम लगा मसाले में तो मैंने और, नहीं तो पहले तो हमने डाल ही दिया था इसको। तो अब मैंने सारा मसाला भुनने के बाद इसमें पानी ऐड कर दिया था, जितनी हमें ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से तो और सीटी ले ली थी। तो यहाँ पे मेरा जो चिकन है ना वो बनकर तैयार हो चुका है। तो मेरी ये सिंपल सी minar chicken ki recipe आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा और अगर पसंद आई तो इसे ज़रूर लाइक कीजिएगा और आप बनाइएगा ज़रूर। तो देखिए यहाँ पे जो हमारे जो पीस है ना चिकन के वो अच्छे से गल चुके हैं और जो तरी है वो भी बहुत ही शानदार आई है और इस पर थोड़ा सा आप हरा धनिया वगैरह डालें और फिर सर्व करें। तो मैंने हरा धनिया डाला था लेकिन मैं क्लिप नहीं ले पाई, तो आप इस पर हरा धनिया डालिए और खाइए। अल्लाह हाफिज़।